तो गाइज आज की वीडियो में बात करने वाले हैं कि बिहार कोरोना सहायता के अंतर्गत हज़ार रुपये आने वाले थे, वो काफ़ी लोगों के अकाउंट में पैसे आ चुके हैं और काफ़ी लोगों के अकाउंट में रजिस्ट्रेशन करने के बाद अभी तक नहीं आया है। तो इसी के बारे में पूरी डिटेल से आपको जानकारी देने वाला हूं। और मैं आपको बता दूं, मेरे चैनल पे काफ़ी कमेंट आए थे कि सर 20 दिन हो गए या पैसे नहीं आए अभी तक, आएंगे या नहीं आएंगे। तो इसी के बारे में मैं आज आपको जानकारी दूंगा, तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। और मैं आपको बता दूं, अभी तक आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं इसका वीडियो मेरे आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा। और अगर आप रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं, अपडेट करने हैं, कोई प्रॉब्लम है तो उसके लिए भी वीडियो आई बटन में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, आप वहां जाके देख सकते हैं। और इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि एक न्यूज़ उभर के आया है, वो न्यूज़ आपको दिखाऊंगा और उसके बाद <clears throat> इसका कॉन्टैक्ट नंबर के बारे में बताऊंगा कि कॉन्टैक्ट नंबर है, अगर आपका कोई टेक्निकल इश्यू है तो आप जाके वहां पे देख सकते हैं। तो मैं हूं Anjani Singh, welcome back to my channel Granite. Video में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपसे एक निवेदन है कि अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल बटन को प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो देर न करते हुए वीडियो स्टार्ट करते हैं। गाइस जैसे कि आप देख रहे हो कि रजिस्ट्रेशन करने के बाद इतने दिन के बाद भी पैसे नहीं आए हैं, उसका रीज़न ये है कि आप देख लो कि इसमें लिखा हुआ है लॉकडाउन में दूसरे राज्यों में फंसे तेईस लाख से अधिक मजदूरों ने एक एक हज़ार रुपये का आवेदन किया। समझिए तेईस लाख लोग आवेदन किए, तेईस लाख लोग के आसपास आवेदन किए, जिसमें पंद्रह लाख के खातों में यह राशि भेज दी गई है, जैसे पंद्रह लाख लोगों के खातों में राशि भेज दी गई है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शेष मजदूरों के खातों में शीघ्र राशि भेजने का निर्देश दिया है। सर्वाधिक पौने पाँच लाख आवेदन दिल्ली से तो हरियाणा से करीब तीन लाख आए हैं। तो आप देख सकते हो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने शेष मजदूरों खातों में शीघ्र राशि भेजने का निर्देश दिया है। मतलब आप लोग जो देख रहे हैं कि इतने लोगों के अकाउंट में पैसे भेजे जा चुके हैं और काफ़ी ज़्यादा लोग हैं, इसलिए लेट हो रहा है, लेकिन ये पक्का हज़ार रुपये मिलना है। तो आप निश्चिंत रहिए कि बीस दिन हो गए हैं मुझे पैसे नहीं मिले हैं, तो इसके लिए आपको टेंशन लेने का ज़रूरत नहीं है, वो पैसे मिलेंगे ही मिलेंगे। और मैं आपको यहाँ न्यूज़ में भी दिखा दिया हूँ कि न्यूज़ में भी यही लिखा हुआ है। और, और पढ़ के मैं बता देता हूँ कि सीएम ने कहा है और जितनी ज़रूरत होगी राज्य सरकार खर्च करेगी। एक करोड़ दो लाख राशन कार्ड धारियों व बाहर फंसे पंद्रह लाख श्रमिकों के खाते में एक एक हज़ार रुपये दिए गए हैं। यह राशि एक हज़ार सत्तर करोड़ का है। मतलब आप देख लो कि इतना पंद्रह लाख लोगों को दे चुका है। और देखिए आवेदन कहाँ कहाँ से ज़्यादा आया है, और आवेदन का दिल्ली का है पौने पाँच लाख है, हरियाणा से two point nine seven lakh है, महाराष्ट्र से टू पॉइंट सिक्स नाइन लाख है। इस तरह से करीब तेईस लाख आवेदन गया है। तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आप अब रजिस्ट्रेशन कर दिए हैं, रजिस्ट्रेशन आपका सक्सेस हो गया है, तो आपके अकाउंट में पैसे पक्का आएंगे ही आएंगे। तो गाइज ये तो मैं आपको आज का न्यूज़ बता दिया हूँ।
और मैं कॉन्टैक्ट नंबर कहाँ से प्रोवाइड होगा उसके बारे में आपको बताता हूँ, तो आप वीडियो में बने रहिए। जैसे कि दोस्तों आप एप्लीकेशन डाउनलोड करने के लिए जो वेबसाइट पे गए थे आपदा bihar dot N I C dot in पे, आपको वहीं जाना है और वहीं जाके आपको सर्च करना है। जब आप सर्च कर लोगे तो जहाँ से आप एप्लीकेशन डाउनलोड किए थे वो आपको ओपन करना है वेबसाइट। और यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये वर्सन लेटेस्ट वर्सन आ गया है इसका 2.03। मैं इसका वीडियो बना दिया हूँ। अगर आप नहीं देखे हैं कि लेटेस्ट वर्सन में अपडेट कैसे करें तो मेरा वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और आई कार्ड में दोनों जगह आपको दे दिया हूँ, वहाँ जाके आप देख लीजिए। और मैं इसका कॉन्टैक्ट नंबर के बारे में बता रहा हूँ। अगर आपका कोई भी टेक्निकल प्रॉब्लम इसमें रजिस्ट्रेशन में आया हो या मैसेज आने में प्रॉब्लम हुआ हो तो आप यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे ये वेबसाइट वाले का नंबर दिया हुआ है। आप ये नंबर पे जाके कॉल कर सकते हैं, किसी एक पे नहीं लगे तो दूसरे पे आप ट्राई कर सकते हैं कि आ, कोई प्रॉब्लम आ रहा है, वहाँ पे आप जाके बात कर सकते हैं। अगर कोई प्रॉब्लम सॉल्यूशन वाला है तो आपको बता देंगे, अगर कोई आपके अकाउंट में कोई दिक्कत आ रही है वो भी आपको बता देंगे। तो आप देख सकते हो इतना सारा कॉन्टैक्ट नंबर है। उसके बाद फिर आप मेल भी कर सकते हो, ईमेल आईडी भी यहाँ पे दिया हुआ है उनका, देख लीजिए आप, ईमेल आईडी भी है। तो देखिए गाइज, आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है रजिस्ट्रेशन को लेके तो आप इस पे कॉन्टैक्ट करके बात कर सकते हैं। तो गाइज आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे गाइज तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कर दीजिए कि उनको भी ये लाभ मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।